तो KVS के इतिहास में ये पहली बार हो रहा है जब आपके एग्ज़ाम को कंडक्ट कराने के बाद आपके क्वालिफिकेशन चेंज करने का ऑप्शन मिला है। और ऐसे बहुत कम बच्चे हैं जिन्होंने बीएड और डीएलएड दोनों साथ में कर रखा है। और आज की इस वीडियो में हम इसी को देखने वाले हैं किस प्रकार से आप अपने क्वालिफिकेशन को चेंज कर पाएंगे, यानी बीएड के स्थान पे आप डीएलएड कैसे डालेंगे। और ऐसे ऐसे देखा जाए तो बहुत कम बच्चे होंगे और बहुत कम लकी बच्चे होंगे जिन्होंने बीएड और डीएलएड दोनों साथ में कर रखा। वैसे अगर देखा जाए तो मध्यम वर्गीय परिवार के लिए बीएड और डीएलएड दोनों करना थोड़ा सा पॉसिबल नहीं है, इसलिए बहुत कम बच्चे हैं और बहुत कम ही ढूंढने पर मुझे एक दो बच्चे ऐसे मिले जिन्होंने बीएड और डीएलएड दोनों कर रखा है। तो किस प्रकार से आप करेक्शन कर सकते हैं उसके ऊपर आएंगे। तो देखिए ये आप देख पा रहे हैं कि ये KVS की ऑफिशियल वेबसाइट है और जैसे ही आप KVS की ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुँचते हैं, ठीक है, तो यहीं पर ही आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन इसमें बा, बात ये है कि जिन्होंने भी डिप्लोमा 26 दिसंबर 2022 से पहले कंप्लीट किया होगा केवल वही इसमें करेक्शन कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर आपकी क्वालिफिकेशन की साइट ओपन है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सिंपली इसी साइट पे क्लिक करना, जो कि KVS की ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको मिल जाएगी, या फिर आप अनाउंसमेंट सेक्शन में भी जाकर के यहाँ से ओपन कर सकते हैं। तो चलिए इस पर क्लिक करते हैं लिंक पे और आपको करेक्शन करके दिखाते हैं किस प्रकार से करेक्शन होने वाला है। जिन बच्चों ने नहीं किया है वो करेक्शन कर सकते हैं हमारे वीडियोज़ को देख करके। तो देखिए आप जैसे उस पर क्लिक करेंगे करेक्शन वाले लिंक पे, आपको कुछ इस प्रकार का स्टेटस दिखाई देगा। यहाँ पर आपको सिंपली देख रहे होंगे, यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म है जो कि आपके PRT के लिए है, KVS के लिए, जो कि आपकी वैकेंसी निकली थी 2022 में और जिसका रिजल्ट अभी तक नहीं आया है। अब नीचे देखें तो एप्लीकेशन नंबर फिल करने का ऑप्शन आएगा, पासवर्ड का आएगा, देन आपको सिक्योरिटी पिन यानी कि कैप्चा कह सकते हो उसको फिल करना है। अगर आप पासवर्ड भूल गए हो तो यहाँ फॉरगॉट पासवर्ड का ऑप्शन दे रहा है। अगर आप एप्लीकेशन भूल गए हो तो और फॉरगॉट एप्लीकेशन नंबर दे रहा है। तो चलिए फॉरगॉट एप्लीकेशन करते हैं, क्योंकि एप्लीकेशन नंबर भूल चुके हैं कैंडिडेट। तो यहाँ पर आप देखेंगे जैसे आप फॉरगॉट एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे सारा ऑप्शन खुल करके आ जाएगा। वापस से kvs prt लिखा, कैंडिडेट का नाम, father's name, mother's name, date of birth, और यहाँ पर आपको सिक्योरिटी पिन फिल करके यहाँ पर आपको गेट एप्लीकेशन नंबर पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपको एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा और वापस से आप जाकर के पीछे वहाँ पर अपना एप्लीकेशन नंबर डाल करके डी ओ बी वगैरह डाल करके लॉगिन कर लेंगे। जैसे आप लॉगिन करेंगे आपको कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा और यहाँ पर आप स्पष्ट रूप से देख पा रहे होंगे, यहाँ पर करंट स्टेटस देखिए, रजिस्ट्रेशन कंप्लीट, एप्लीकेशन फी कंप्लीट, सब कुछ कंप्लीट, पेमेंट वगैरह जो कुछ भी था। अब यहाँ पर आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पर आपको करेक्शन इन क्वालिफिकेशन का ऑप्शन दे रहा है। सिंपली आपको करेक्शन इन क्वालिफिकेशन के इसी ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। चलिए इस पर क्लिक करते हैं, उसके बाद आपको आगे का स्टेप दिखाते हैं। चलिए इस पर क्लिक कर दिया है मैंने और उसके बाद आप देखेंगे कुछ इस प्रकार से आपको स्टेटस दिखाई देगा, जहाँ पर आप ऊपर ही पढ़ पाएंगे, you may update one or more of the following three qualification by filling, ठीक है। यानी कि आपको एप्लीकेशन यहाँ पे फिल करना है, अपना जो भी अपने डीएलएड का रखा उसका पूरा क्वालिफिकेशन वगैरह, pass status, qualification name, candidates name वगैरह वगैरह जो कुछ भी है जो कि आपको ज़रूरी है उसको फिल करना है आप सबको, ये सारी चीज़ें आपको फिल करना है। लास्ट में आप जाएंगे तो लास्ट में आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है नीचे, नीचे स्क्रॉल करके सारा कुछ आपको फिल करने के बाद यहीं पर आपको नीचे आपको यहाँ पर कैप्चा फिल करना है और कैप्चा फिल करके आपको नीचे सबमिट का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको सिंपली सबमिट कर देना है और कैप्चा फिल करेंगे और सबमिट कर देंगे। जैसे सबमिट करेंगे आपका यहाँ पर ये काम आपका समाप्त हो चुका है, आपने क्वालिफिकेशन अपडेट कर दी है। आप जो भी बच्चे बीएड और डीएलएड दोनों कर रखे हैं तो वो भी आपके एलिजिबल हो चुके हैं क्योंकि उन्होंने डीएलएड भी कर रखा है। और जो कि आपके अभी KVS ने अभी निकाला था आपका, उसमें उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा था कि आप अपडेट कर सकते हैं। तो जिन भी बच्चों ने अपडेट नहीं कर रखा है प्लीज़ आप जाकर के अपडेट कर लीजिए। आपको गलत इन्फॉर्मेशन बिल्कुल भी फिल नहीं करनी है। गलत इन्फॉर्मेशन फिल करते हैं तो आपको वहाँ पे डीवी के दौरान आपको बाहर कर दिया जाएगा। तो ये चीज़ आपको बहुत ध्यान से फिल करना पड़ेगा, ठीक है। और अगर आपको इससे रिलेटेड कोई अन्य प्रश्न पूछना है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। कुछ ही देर बाद आपको देखेंगे कि ये जो आपका है स्टेटस आपका अपडेट हो जाएगा। लेकिन देखा जाए तो बहुत कम कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने बीएड और डीएलएड कम कर रखा है, ठीक है। क्योंकि बीएड और डीएलएड अगर दोनों अगर कर रहे हैं तो लगभग आप मान सकते हैं 4 से 5 लाख रुपए का खर्चा आता है। बहुत ही कम कैंडिडेट्स होंगे जो लगे होंगे और जहाँ तक मुझे लगता है कोई मध्यम वर्गीय परिवार का तो आपका ना के बराबर ही होगा जिसने बीएड और डीएलएड दोनों ही किया होगा, ठीक है। तो ये आप मान के चल सकते हैं। बाकी इसके ऊपर आपकी क्या राय है आप कमेंट मेंशन करके बता सकते हैं। फिलहाल के लिए आपका क्या सोचना है इस विषय पे आप बताएंगे। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जो कर दें, वीडियो को शेयर कर दें जिससे कि जिस भी बच्चे ने बीएड और डीएलएड दोनों कर रखा हो तो वो अपने अपने क्वालिफिकेशन को अपडेट कर सके। नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए जिससे सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, धन्यवाद।